Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी और आज की कक्षा में हम करने वाले हैं कक्षा बारह राजनीति विज्ञान का अगला पार्ट, द्विध्रुवता को चुनौती। इससे पहले के वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि कैसे दो ध्रुवता यानी कि Bi-Polarity दुनिया भर में देखने के लिए मिल रही थी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। फिर मैंने आपको बताया कि दो ध्रुवता के को का जो विस्तार हुआ, उसका जो विकास हुआ, वो अलग अलग चरण में हुआ, 1945 से 1990 तक के बीच में हुआ। लेकिन एक महत्वपूर्ण और भाग और आखिरी भाग इस विषय, इस चैप्टर का है, यानी कि शीत युद्ध का दौर है, इसका जो आखिरी और इंपॉर्टेंट पार्ट है कि इस दो ध्रुवता के दौर में कुछ ऐसे देश भी थे, कुछ ऐसी शक्तियां भी थीं या उभरते हुए देश थे जो किसी भी ध्रुव के हिस्सा नहीं थे, जो किसी भी महाशक्ति के पीछे खड़े नहीं थे। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो तीन दुनिया, पहली, दूसरी और तीसरी दुनिया आपने देखी थी, तो एक दुनिया ये पीले वाली आप दिख रहे थे जो अमेरिका के झंडे तले चल रही थी, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के, और ये पूंजीवादी व्यवस्था के पीछे चल रहे थे। इसके बाद हमने दूसरी दुनिया देखी जो कि साम्यवादी थी और यूएसएसआर के यानी सोवियत संघ के पीछे चल रही थी। और ये तीसरी दुनिया में हमारा प्यारा भारत भी उसमें शामिल था। कुछ ऐसे देश निकल कर आए जिन्होंने इन दोनों दुनिया या इन दोनों जो महाशक्तियां थीं इनके पीछे चलने से इंकार कर दिया और ये कहा कि हमें दोनों ही महाशक्तियों के साथ मिलजुल कर एक शांति व्यवस्था बनानी है पूरी दुनिया में और अपने आर्थिक और सामाजिक विकास पर ध्यान देना है। क्योंकि ये जो दोनों ये जो दोनों ध्रुव थे, ये जो दोनों महाशक्तियां थीं, वो अपने आप में एक एक्सट्रीम बात कर रही थी। एक बात कर रही थी पूंजीवाद की, जिसमें पूरी तरह से मुक्त व्यापार होना चाहिए, खुले बाजार होने चाहिए, क्या उत्पादन करें, कैसे उत्पादन करें, किसके लिए करें, सब कुछ बाजार से तय होना था। एक बात कर रही थी साम्यवाद की, जिसमें क्या उत्पादन करें, कैसे उत्पादन करें और किसके लिए उत्पादन करें, ये सब कुछ सरकार को तय करना था, राज्य को तय करना था। और इस बीच में जो ये नए नवेले देश थे, जो आजादी का स्वाद अभी चख रहे थे, जो नए नए आजाद होकर आए थे, उनको एक मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था के रास्ते पर चलना था, जिससे वो अपने आ, अपने राज्य के, अपने लोगों की एस्पिरेशंस को, भावनाओं को पूरा कर सकें, विकास के पथ पर आगे बढ़ सकें। और जाहिर सी बात है, इन दोनों महाशक्तियों के पास कुछ ऐसी अनोखी चीजें थीं जिनकी जरूरत इन सभी देशों को थी। दूसरी एक परेशानी यह भी थी कि ये देश जानते थे कि अभी अभी हम आजाद हुए हैं और पूरी दुनिया में शांति की स्थापना करना आवश्यक है, और द्वितीय विश्व युद्ध तो जस्ट कुछ दिन पहले ही खत्म हुआ था, तो पूरी दुनिया में शांति का माहौल बनाए रखने के लिए दो ध्रुवता कभी काम नहीं आ सकती। इसलिए उन्होंने इसलिए द्विध्रुवता को चुनौती दी और चुनौती देने के लिए क्या किया, गुटनिरपेक्ष आंदोलन को सामने लेकर आए और गुटनिरपेक्ष आंदोलन इस तरह अस्तित्व में आया। तो क्या था ये पूरा गुटनिरपेक्ष आंदोलन और इसकी भूमिका क्या बनी और भारत का इसमें क्या योगदान था, ये इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि गुटनिरपेक्षता आंदोलन में भारत की बहुत भूमिका फोर फ्रंट पर रही। हम इस पे आगे बढ़कर खेल रहे थे, हम आगे बढ़कर इसको लीड कर रहे थे, नेतृत्व दे रहे थे इसका, इसलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन को जानना बेहद जरूरी है। अब देखिए, जैसे ही द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, 1945 में खत्म हुआ ये, उसके बाद शीत युद्ध का काल शुरू हो गया, जैसे मैंने आपको बताया है। तो शीत युद्ध का काल जब शुरू हुआ तो कई तरह की भूमिकाएं बननी शुरू हो गई, जैसा हमने डिस्कस किया था। नाटो की स्थापना हो गई, फिर इधर सीटो की स्थापना होने लगी, इधर मार्शल योजना के जवाब में और योजनाएं आने लगी, यानी एक एक जिसको हम कह सकते हैं कि खींचतान है महाशक्तियों की शुरू हो गई थी। तो ये जो देश थे जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भाग लेने वाले थे, इन लोगों ने भी अपनी बातचीत शुरू कर दी, मेलजोल बढ़ाना शुरू कर दिया आपस में कि कैसे हम इस महाशक्तियों के खींचतान से बच सकते हैं। इसी क्रम में 1955 में एक बांडुंग सम्मेलन देखने के लिए मिला, जिसमें पूरी तीसरी दुनिया के कुछ महत्वपूर्ण नेता शामिल हुए, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू एशिया से, मिस्र के कर्नल नासिर अफ्रीका के थे, युगोस्लाविया के मार्शल टीटो जो यूरोप से थे। इन लोगों ने एक संयुक्त वक्तव्य जारी किया। किसके बाद? बांडुंग सम्मेलन के बाद। और इस संयुक्त वक्तव्य के थ्रू यह बताने की कोशिश की गई और एक नाराजगी जाहिर की गई, कटु निंदा की गई किस चीज की? शीत युद्ध में चल रहे सभी समस्याओं की या शीत युद्ध के पूरे प्रक्रिया की। इन्होंने क्या किया, जो दो निर्मित शक्ति गुट थे शीत युद्ध में, इसकी कटु निंदा की गई। यानी भारत के जवाहरलाल नेहरू जी, इसके अलावा मिस्र जो कि इजिप्ट अफ्रीका में था, यहां से कर्नल नासिर जी, युगोस्लाविया से मार्शल टीटो, ये तीन ऐसे प्रमुख नेता हैं, इनका नाम आप जरूर ध्यान रखेंगे, जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के नेतृत्व करता थे। और इन सभी ने मिलकर एक वक्तव्य जारी किया और ये कहा कि शीत युद्ध के दौरान जो निर्मित शक्ति गुट है, जो पावर सेंटर बन रहे हैं, जो दो महाशक्तियों का हम खींचतान देख रहे हैं शक्ति के लिए, ये ठीक नहीं है विश्व शांति के लिए, इसकी कटु निंदा की गई। और उपयुक्त तीनों नेताओं को ही, इन्हीं तीनों नेताओं को ही गुटनिरपेक्ष आंदोलन का औपचारिक संस्थापक यानी फॉर्मल फोर फाउंडर माना जाता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन को भारत के जवाहरलाल नेहरू जी, मिस्र के कर्नल नासिर जी और युगोस्लाविया के मार्शल टीटो जी। एक बार दोबारा इन नामों को देखते हैं। भारत से पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र से कर्नल नासिर और युगोस्लाविया के मार्शल टीटो, इनको गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक के रूप में देखा जाता है और माना जाता है कि इन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को की स्थापना की, जो दो ध्रुवता को चुनौती देने में सबसे कारगर आंदोलन माना गया। अच्छा, अब ये 1955 की बात है। इसके बाद कई दौर की बातचीत चली और शीत युद्ध भी आगे बढ़ रहा था और वो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। मैंने आपसे बताया कई दौर उसके आए थे। तो 1961 में सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, ठीक है, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड में 1961 में पहला कॉन्फ्रेंस, या जिसको हम कह सकते हैं कि इसकी पहली जो पहला जो इसका सम्मेलन है वो किया गया, जिसमें गुटनिरपेक्ष आंदोलन के सभी देश जो उसमें शामिल थे वो शामिल हुए और उन्होंने एक वक्तव्य दिया। उन्होंने ये मिलजुल कर ये घोषणा की या ये दुनिया में बताना चाहा या ऐलान करना चाहा कि हम किसी भी गुट का हिस्सा न बनते हुए दोनों गुटों से सहायता लेते हुए अपने आर्थिक, सामाजिक सभी विकास को आगे बढ़ाएंगे और दोनों देशों में या दोनों महाशक्तियों में आप कह सकते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ जो ये दो महाशक्तियां हैं, इसमें होने वाले खींचतान को कम करने का प्रयास करेंगे, इन दोनों के बीच में मध्यस्थता करने का प्रयास करेंगे। ऐसे अपने सिद्धांतों को गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जरिए पहली बार बेलग्रेड में जाहिर किया गया और इसलिए 1961 से ही गुटनिरपेक्ष आन्दोलन की औपचारिक शुरुआत मानी जाती है। तो गुटनिरपेक्ष आन्दोलन क्या है? एक ऐसा प्रयास जिसमें यह कोशिश की जाए कि दोनों महाशक्तियों के बीच में मध्यस्थता हो, किसी भी महाशक्ति का हिस्सा न बनते हुए अपने दोनों महाशक्तियों से मदद लेते हुए अपने राष्ट्रीय विकास को आगे बढ़ाना, अपने आर्थिक विकास को आगे बढ़ाना। और इसके साथ साथ 1961 में क्या किया गया, इसका औपचारिक इसमें सम्मेलन करके शुरुआत किया गया बेलग्रेड में, और पंडित जवाहरलाल नेहरू, मार्शल टीटो और कर्नल नास, कर्नल नासिर, ये तीन महापुरुषों ने या तीन बड़े नेताओं ने मिलकर इसकी स्थापना की। ये एक महत्वपूर्ण बात आपको ध्यान रखनी है। अब देखिए, अब जो गुटनिरपेक्ष आन्दोलन था इसके कुछ महत्वपूर्ण पहचान थे जिसके बारे में आपको देखना है। तो क्या पहचान थे या क्या विशेषताएं रही जिसको आपको ध्यान में देना है, जिसको आपको एक पॉइंटर्स के रूप में भी समझ लेना है कि संबंधित देश को शांतिपूर्ण सह अस्तित्व पर आधारित एक स्वतंत्र विदेश नीति का अनुसरण करना चाहिए। अब देखिए, ध्यान से समझिए, गुटनिरपेक्ष आन्दोलन में एक दूसरे सदस्यों के लिए कुछ गाइडलाइंस दिए गए, कुछ बात की गई कि हम सभी को यह मानना है, और जाहिर सी बात है वो सभी गाइडलाइंस या वो सभी सब, जो चीजें थी, जो आदर्श थे, वो शीत युद्ध के विपरीत थे। यानी जो चीजें शीत युद्ध में हो रही थी वो तो बिल्कुल नहीं करना था। तो शीत युद्ध में सह अस्तित्व की तो बात ही नहीं हो रही थी, शीत युद्ध में तो मैं बड़ा मैं बड़ा ऐसा चल रहा था। इसलिए गुट निरपेक्ष आन्दोलन में कहा गया कि जो भी संबंधित देश हैं, यानी जो लोग इसमें शामिल हैं, वो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व यानी पीसफुल को एग्जिस्टेंस का ध्यान रखेंगे। यानी हम दोनों, हम सब एक साथ मिलकर रहेंगे और इस पर एक स्वतंत्र विदेश नीति बनाएंगे। ऐसी विदेश नीति बननी चाहिए हम सबकी जो पीसफुल कोएग्जिस्टेंस की हो, जो शांतिपूर्ण तरीके से चल रही हो, किस उसे किसी शक्ति खेमे से नहीं जुड़ा होना चाहिए। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो पावर ब्लॉक थे, जो Bi-Polarity थी, दो ध्रुवता थी, उसमें से किसी का भी हिस्सा नहीं होना चाहिए। दूसरा क्या बोला, संबंधित देश हमेशा राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलनों का समर्थन करता रहा हो। सबसे महत्वपूर्ण बात, क्यों आई है लाइन ये? क्योंकि दुनिया भर के जित ज्यादातर देश जो गुटनिरपेक्ष आन्दोलन में थे, जैसे श्रीलंका हुआ, जैसे मिस्र हुआ, जैसे भारत हुआ, वो सब कभी ना कभी क्या थे, गुलाम रह चुके थे ब्रिटेन के या किसी भी यूरोपीय देशों के या किसी न किसी बड़े औपनिवेशिक देश के। तो जाहिर सी बात है कि इसमें यह कहा गया कि कोई ऐसे देश जो किसी न किसी के गुलाम रहे हों, और इसके बाद मुख्य बात यह थी कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के समर्थक रहे हों, यानी ऐसा देश जहां पे कोई स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा हो उसको सपोर्ट करने वाले जो लोग रहे हैं वो इसमें शामिल रहे। यानी वो अपनी अपनी एक आवाज बनना चाह रहे थे कि भाई देखो, हम ऐसे लोग हैं जिनको दबाया गया था, जिनके ऊपर शासन किया गया था, और जब हम आजाद होकर निकले हैं तो हम पूरी दुनिया में शांति की बात चाहते हैं, शांति की स्थापना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि किसी महाशक्ति के पीछे हम खड़े रहें या उनकी लड़ाई का हिस्सा बने। इसलिए एक तो ये बोला गया कि इनका राष्ट्रीय आंदोलनों का समर्थन करता रहा हो।
संबंधित देश को बड़ी शक्तियों के संघर्ष के संदर्भ में निर्मित बहुराष्ट्रीय सैनिक गठबंधनों का सदस्य नहीं होना चाहिए। अभी मैंने आपको बताया कि जो भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन से जुड़े लोग हैं, ये जो बड़ी शक्तियां हैं, बड़ी शक्तियों का सीधा मतलब था सोवियत संघ और अमेरिका, इन्होंने इनके बीच में जो संघर्ष है, जो पावर का टसल है, इसमें इसके लिए जो बहुराष्ट्रीय सैनिक गठबंधन बना है, बहुराष्ट्रीय सैनिक गठबंधन जैसे नाटो, सीटो, ये सारे जो गठबंधन बने हुए थे, उस किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं होना है। सीधी सी बात है। उन्होंने बोला कि नहीं, अगर आप नाटो का या साउथ में जो ये एशिया में जो सीटो बना है, इस तरह के सैनिक गठबंधन जैसे वार्सा पैक्ट उधर हुआ था, तो इस तरह के सैनिक गठबंधन जो किसी एक पावर को फेवर कर रहे हों, जो या तो सोवियत संघ वाले हों या अमेरिका वाले हों, उस किसी भी गठबंधन का हिस्सा आपको नहीं बनना है। हाँ, एक बात बोला गया था कि संबंधित राष्ट्र का किसी बड़ी शक्ति के साथ द्विपक्षीय सैनिक समझौता हो सकता है। उन्होंने बोला ठीक है, आप कोई देश हैं, आपको देश, आप कोई देश हो रहे हैं और आपको कोई अपने शक्ति को बढ़ाने के लिए अमेरिका या सोवियत संघ से कोई वन टू वन समझौता करना है तो आप कर सकते हैं, आप व्यापार के लिए उनसे समझौता कर सकते हैं, लेकिन उनके, उनका जो एक खेमा बना हुआ है कि पंद्रह बीस लोगों का खेमा है, उसमें जुड़ जाइए और हमारे साथ चलिए, उसमें समझौता नहीं करना है। तो यह बोला गया कि जो संबंधित राष्ट्र है वो किसी बड़ी शक्ति के साथ द्विपक्षीय सैनिक समझौता कर सकते हैं। ये मैं आपको गुटनिरपेक्ष की वो विशेषताएं बता रहा हूं जो ध्यान रखना है। क्या शर्तें रखी गई थी कि जो शीत युद्ध के वजह से जो गुट बने हैं, जो बहुपक्षीय सैनिक समझौते हो रहे हैं, आपको उसका हिस्सा नहीं होना है। डायरेक्ट आप कोई संबंध बनाना चाहते हैं अमेरिका या सोवियत संघ से, वो आप कर सकते हैं। यदि संबंधित राष्ट्र किसी वैदेशिक शक्ति को अपनी भूमि पर सैनिक अड्डा की सुविधा देता है तो यह बड़ी शक्तियों के संघर्ष के संदर्भ में नहीं होना चाहिए। यानी इन्होंने ये बोला कि हो सकता है कि आप अमेरिका या सोवियत संघ को अपने यहां हवाई अड्डा बनाने की परमिशन दें, लेकिन ध्यान रखिए कि जो शीत युद्ध का लड़ाई चल रहा है उसके इस्तेमाल के लिए वो नहीं होना चाहिए। सिंपल भाषा में ये है कि जो भी शक्तियां, बड़ी शक्तियां हैं जो आपस में संघर्ष कर रही हैं, उस पर्पस से आपको सैन्य हवाई अड्डों का इस्तेमाल करने नहीं देना है। यानी कुल मिला के आपको उन दो बड़ी महाशक्तियों के सैन्य संगठन का या सैनिक लड़ा, सैन्य लड़ाई का हिस्सा नहीं बनना है। आप वन टू वन अपने विकास के लिए उनसे कोई समझौता कर सकते हैं। यानी ये निमित्त शर्त रखा गया, ये निश्चित शर्त रखा गया कि शीत युद्ध में जो दो महाशक्तियों के बीच शक्ति का खींचतान चल रहा है, जिसमें कुछ देश एक तरफ हैं, कुछ देश एक तरफ हैं, आपको उस पूरी प्रक्रिया का हिस्सा नहीं बनना है। यही गुटनिरपेक्ष आंदोलन था, किसी एक गुट का इसमें आपको समर्थन या विरोध नहीं करना है। ठीक है, अब एक बहुत महत्वपूर्ण बात आ जाती है कि ये सारी जो प्रक्रिया चल रही थी <clears throat> उसमें भारत, जो इस इस पूरे चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण भाग आता है कि भारत की क्या भूमिका थी, भारत अपने आप को कहां खड़ा देख रहा था और भारत की क्या प्लानिंग थी। तो एक तो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी वो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के एक तरह से कह सकते हैं प्रवर्तकों में रहे, फोर फाउंडिंग में रहे, उसके उसके संस्थापक सदस्य में रहे। तो एक तो हमारा ये वहीं से स्टैंड बन जाना चाहिए, हमें समझ में आ जाना चाहिए, रटने की जरूरत नहीं है कि हम शीत युद्ध के बिल्कुल भी समर्थन में, यानी भारत शीत युद्ध के समर्थन में नहीं था।
भारत किसी महाशक्ति के गुट में शामिल होने के समर्थन में नहीं था। भारत दोनों महाशक्तियों से अपने लिए लाभ ढूंढ रहा था। भारत का यह प्रयास था कि हम नए नए आजाद हुए हैं। भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया था, जिसमें पूंजीवादी भी थी, जिसमें कुछ समाजवाद भी था। हमने कुछ क्षेत्रों में सरकार के लिए कुछ सेक्टर, कुछ इंडस्ट्री सरकार के लिए फिक्स कर दिए, कुछ जो भाग था उसमें हमने प्राइवेट लोगों को भी आने दिया। यानी कि पूंजीवाद और समाजवाद का एक सह अस्तित्व हम कर रहे थे, coexistence of capitalism and socialism हम कर रहे थे। ऐसे में हम किसी भी एक ध्रुव का हिस्सा नहीं बन सकते थे। तो भारत ने क्या किया, दो प्रमुख बातें देखने के लिए मिलेंगी। तो क्या कि यह हमेशा सैनिक गठबंधनों से विरत रहा। भारत की रुचि अपना आर्थिक विकास करने में थी, सीधी सी बात है। हमको अपना आर्थिक विकास करना था, हमको नए, हम फाइव ईयर प्लान्स लेकर आ रहे थे, आपको पता होगा पंचवर्षीय योजनाएं हम लेकर आ रहे थे, हमको आईआईटीज बनाने थे, आईआईएम्स बनाने थे, अपना अवसंरचना करनी थी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना था, अपनी आर्मी मजबूत करनी थी, हमको खाद्य सुरक्षा करना था, अपना एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट करना था। तो आप ध्यान से देखिए, पंचवर्षीय योजना हमने सोवियत संघ वाली उठा ली थी और ग्रीन रेवोल्यूशन यानी हरित क्रांति हम ये अमेरिका का कॉन्सेप्ट लेकर आए थे। तो हम दोनों दोनों जगह की अच्छी चीजें लेकर आ रहे थे। वन टू वन हमने सैन्य समझौते सोवियत संघ से भी किए थे, लेकिन हम किसी के संघर्ष में शामिल नहीं थे। तो यह हमेशा सैनिक गठबंधन से विरत रहा। भारत की रुचि अपना आर्थिक विकास करने में थी। इसने हमेशा औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध आवाज उठाई। औपनिवेशिक शासन किसको कहते हैं? जो किसी को गुलाम बनाए, ठीक है। तो कॉलोनी बनाना, यानी हम अंग्रेजों, अंग्रेज क्या थे, एक औपनिवेशिक शासन कर रहे थे हमारे ऊपर, गुलामी कर रहे थे। तो भारत ने ऐसे किसी भी औपनिवेशिक शासन का विरोध किया कि नहीं, कोई किसी को गुलाम नहीं बनाएगा, और उन्हें नैतिक समर्थन दिया। इस प्रकार शीत युद्ध के प्रति भारत का दृष्टिकोण न तो नकारात्मक रहा और न ही सकारात्मक रहा। मतलब हम दिखाते थे कि हमको कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम उसके बिल्कुल भी समर्थन नहीं थे। हम ना बहुत अपोज कर रहे थे ना बहुत पॉजिटिव कर रहे थे। गुटनिरपेक्ष आंदोलन तो कर रहा था कि भाई हम शीत युद्ध से अलग है, लेकिन भारत अकेले स्टैंड कोई नकारात्मक और सकारात्मक लेके नहीं चल रहा था। हाँ, ये स्टैंड था कि हम दोनों से निरपेक्ष रहेंगे, तटस्थ रहेंगे, हम किसी एक का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये बिल्कुल क्लियर था, ये बिल्कुल स्पष्ट था। तो भारत की एक तो शीत युद्ध में ये अहम भूमिका रही थी, ये उसका मानना था। ठीक, भारत ने हमेशा दोनों महाशक्तियों के मध्य मध्यस्थ की भूमिका निभाने का प्रयास किया। हमेशा भारत हमेशा चाहता था कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और सोवियत संघ दोनों के बीच में मध्यस्थता हम कर सकें, हम उनके बीच में आ सकें, क्योंकि भारत जानता था कि हम किसी भी एक के साथ रहकर अपना काम नहीं कर सकते और हम एक शांति या सह अस्तित्व की नीति बनाकर चल रहे थे। ऐसे में किसी एक महाशक्ति का उभरना भी ठीक नहीं था, तो मध्यस्थता करना हमारी भूमिका में शामिल था। दोनों महाशक्तियों के समय समय पर भारत की मध्यस्थता की भूमिका को स्वीकार भी किया, बिल्कुल ठीक बात। कोरिया संकट इस संदर्भ में एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। कई बार ऐसा भी समय आया जब दोनों देशों ने, यानी दोनों महाशक्तियों ने भारत को अपना मध्यस्थता करने की अनुमति भी दी कि ठीक है आप बातचीत करवाइए। जैसे कोरिया वाला मैंने बताया था कि North Korea, South Korea, North Korea पूरी तरह से, यानी उत्तरी कोरिया पूरी तरह से सोवियत संघ के साथ था, दक्षिणी कोरिया पूरी तरह से अमेरिका के वर्चस्व में था। उस लड़ाई उस समय में भी भारत ने मध्यस्थता करने का प्रयास किया। भारत ने अन्य गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों को भी शांति स्थापना के कार्यों में सुनियोजित किया, बिल्कुल ठीक बात। भारत तो लीड कर रहा था गुटनिरपेक्ष आंदोलन को, तो सभी देशों को कहा कि आप भी शांति बनाए रखने में सहयोग करिए।
पूरे शीत युद्ध के दौरान भारत ने अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय संगठनों जो शीत युद्ध के भाग नहीं थे उसको बढ़ावा दिया। देखिए, भारत उन संगठनों को बढ़ावा दे रहा था जो दोनों महाशक्तियों से अलग थे, जो किसी एक महाशक्ति को फेवर नहीं कर रहे थे। यानी भारत चाहता ही नहीं था कि केवल कोई एक महाशक्ति उभरे, वो ये चाहता था कि दुनिया में सह अस्तित्व कामिल करना है, दुनिया में अगर शांति चाहिए, क्योंकि शीत युद्ध में हमेशा एक खतरा बना हुआ था ना, बड़े युद्ध का, परमाणु युद्ध का, अशांति का, और ये सहने के लिए तैयार नहीं थे। तो शीत युद्ध को शिथिल करने में अपनी भूमिका निर्वाह कर सके, यानी ऐसे संगठन जो शीत युद्ध को थोड़ा कम कर सके या जो इन शीत युद्ध के शामिल नहीं है, वो किसी भी संगठन को भारत समर्थन दे रहा था। नेहरू हमेशा राष्ट्रमंडल में अपनी आस्था प्रकट करने कर रहे थे जो शीत युद्ध की शिथिलता को जन्म दे रहा था। राष्ट्रमंडल कहते हैं कॉमनवेल्थ को, ऐसे देशों का समूह जिसको ब्रिटिशर्स ने रूल किया था या जो कभी गुलाम रहे थे, ऐसे देशों का समूह राष्ट्रमंडल था जो किसी एक गुट में शामिल नहीं होना चाह रहे थे। ऐसे राष्ट्रमंडल की भूमिका में नेहरू हमेशा यानी भारत समर्थन दे रहा था कि भाई राष्ट्रमंडल वाला बनाओ जिसमें सब एक साथ परेशान जो देश हैं या जो अपना डेवलपमेंट चाहते हैं वो शामिल रहें और ये गुट, ये जो गुट बन रहे हैं, जो Bi-Polarity बन रही है वो ना हो। इसीलिए मैंने कहा कि ये द्विध्रुवीयता को चुनौती थी, ये एक चैलेंज था उस Bi-Polarity की, उस शीत युद्ध को जो गुटनिरपेक्ष के अलावा गुटनिरपेक्ष के माध्यम से देखने को मिल रहा था। तो अगर आप कहना चाहें कि भारत की भूमिका क्या थी, तो शीत युद्ध में भारत की भूमिका बिल्कुल तटस्थ की थी। भारत हमेशा ये प्रयास में रहा कि ऐसे संगठन बने, ऐसा आंदोलन चले जो इन दोनों ध्रुवों से बिलग रहे, क्योंकि भारत चाहता था कि उसके जैसे तमाम देश जो हैं वो अपना विकास इन दोनों महाशक्तियों की सहायता से कर सकें, और दोनों महाशक्तियों का अगर मध्यस्थता और इनकी सह अस्तित्व नहीं बना रहेगा तो दुनिया में शांति का खतरा हमेशा बना रहेगा। और ऐसे देश जो नए नए आजाद हुए थे, ऐसे देश जिनको अपना चौमुखी विकास करना था, उनकी सबसे पहली प्राथमिकता और वरीयता यह थी कि शांति दुनिया में बनी रहे। शांति बनी रहेगी तो जो नए देश हैं उनको अपने विकास के लिए दुनिया से तेल लेना है, खनिज लेने हैं, उनसे व्यापार करना है, ये सब महंगा हो जाएगा। अगर युद्ध की स्थिति आएगी तो ये सब कुछ महंगा हो जाएगा, ये मिलना आसान नहीं होगा, दुनिया के देशों से आर्थिक सहायताएं नहीं मिलेंगी, एक अजीब तनाव बना रहेगा जो उनके नए नए राष्ट्र के लिए बिल्कुल भी हितकारी नहीं है। इसलिए भारत गुटनिरपेक्ष को लीड कर रहा था, भारत शीत युद्ध में तटस्थता बनाए रखा था, भारत उन सभी संगठनों का साथ दे रहा था जो शीत युद्ध को कम कर सके, शिथिल कर सके। ये भारत की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण रही, जो आप गुटनिरपेक्ष आंदोलन और गुटनिरपेक्ष आंदोलन और शीत युद्ध दोनों के समय में देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने इस पूरे पाठ को कई भागों में बांटकर, दो तीन भागों में बांटकर समझने का प्रयास किया कि दो ध्रुवता थी क्या, कैसे विश्व युद्ध के बाद ये दो गुट बने, दो गुट बनने का जो पूरा प्रक्रिया था वो किस किस तरह चला, फिर गुटनिरपेक्ष आंदोलन आया जो इन दोनों दोनों गुटों से बिल्कुल अलग रहा, और इन दोनों गुटों से अलग रहने के बाद भारत ने इसमें एक अहम भूमिका निभाई और भारत शीत युद्ध में एक तटस्थ भूमिका निभा रहा था। ये एक महत्वपूर्ण भाग है, एक महत्वपूर्ण चैप्टर जो पूरी दुनिया के इतिहास, भूगोल और हम कह सकते हैं कि राजनीति को बदलने में एक अहम भूमिका निभा रहा था शीत युद्ध। और 1990 में जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो ये शीत युद्ध समाप्त हो गया और एक महाशक्ति अमेरिका बनकर उभरा था और पूरी दुनिया में एक मिश्रित अर्थव्यवस्था का का जो कंसेप्ट है वो निकल कर बाहर आया। और आज भी हम देखते हैं कि कई ऐसे देश हैं जो शीत युद्ध जैसे दिखाई देते हैं। जैसे मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि अगर अमेरिका और चीन का आप स्थिति देखें तो शीत युद्ध जैसी दिखाई देती है और ऐसा दिखाई देता है कि युद्ध की स्थिति बनी है पर होती नहीं है। तो ये शीत युद्ध का पूरा कंसेप्ट और गुट निरपेक्षता का भी पूरा कंसेप्ट था जो हमने इस पूरे चैप्टर में समझा है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। स्टूडेंट्स, एक और जरूरी बात यह है कि Magnet Brains Hindi कक्षा 6 से 12 के लिए ऑनलाइन स्कूल शिक्षा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आए हैं। सभी सब्जेक्ट के आपको सभी पाठ हिंदी मीडियम में जो सभी स्टेट बोर्ड्स के लिए जरूरी हैं वो हम इसमें कवर करेंगे। इसमें हम चैप्टर को भी समझेंगे, प्रश्न उत्तर को भी समझेंगे और परीक्षाओं के लिए उपयोगी सभी सवालों को भी देखेंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए हमारे Magnet Brains Hindi चैनल को, ताकि हम सभी तक लोगों तक पहुंच सकें और आपको और अच्छे अच्छे चैप्टर्स और जरूरी जो विषय हैं वो आपके साथ शेयर कर सकें। तो आज की कक्षा के लिए इतना ही। एक वन शॉट रिवीजन भी हम इस चैप्टर का करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much. Good.